कोरोना वायरस का वायरस महामारी बन गया है। इस संक्रमण से बचने के लिए हमें, आपको, सबको बेहद सतर्क और सावधान रहने की ज़रूरत है। ठीक उसी तरह से नफरत के वायरस से भी बचने की ज़रूरत है, इससे सावधान रहने की ज़रूरत है। नहीं तो जिस तरह से सेंसेक्स इस समय धड़ाम धड़ाम गिर रहा है, वैसे ही नफरत का वायरस इंसानियत को धाराशाही कर देगा। पीड़ित को ही दोषी और अपराधी बनाने का बड़ा ही बेशर्म और अमानवीय दौर चल रहा है। देश की राजधानी दिल्ली को इस 24-25 फरवरी से जिस तरह से योजनाबद्ध ढंग से जलाया गया, संसद के नाक के नीचे सब कुछ चलता रहा, यह सब हमने और आपने देखा। NewsClick ने तमाम रिपोर्ट आपके साथ इस पर साझा की। हमने पहले दिन से यह बताने की कोशिश की अपनी तमाम रिपोर्ट से कि यह कोई स्पॉन्टेनियस या अचानक फूटा हुआ दो समुदायों के बीच का झगड़ा नहीं है। इसके पीछे एक सोची समझी राजनीति है, सोच है देश की राजधानी को जलाने की और पूरे देश में एक स्पेसिफिक मैसेज देने की। हमने देखा कि किस तरह से जिन इलाकों में हिंसा हुई, जहां भीड़ आई, वे पुलिस के साथ खड़े हुए थे। हमारे पास अनगिनत फुटेज हैं, हमारे रिपोर्टर्स, हम सब वहां गए और हमने देखा। अब जो टेस्टमनीज आ रही हैं वो तो बता ही रही हैं, लेकिन पहले दिन से पुलिस एक खास भूमिका में नजर आ रही थी। जो रिपोर्ट्स हैं वह बताती हैं कि पहले दो दिन दस हजार से अधिक कॉल गए मदद के लिए Delhi Police के पास, जिनको बहुत कम को एंटरटेन Delhi Police ने किया। अब आप देखिए कि इस सारे प्रकरण पर जो देश के गृह मंत्री हैं AmitShah, वह किस तरह से बात करते हैं संसद में, किस तरह से साजिशाना ढंग से वे बचाने की कोशिश करते हैं पूरे के पूरे उस सिस्टम को जो देश की राजधानी को जलाने पर तुला हुआ था। उनके बारे में कहा जा रहा है कि वे बहुत मासूमियत से बात कर रहे हैं, उनका पिच बहुत नीचे था। कितना शर्मनाक है कि वह देश के गृह मंत्री हैं, तीन दिन तक एक शब्द नहीं बोलते जब देश की राजधानी जल रही थी, Delhi Police उनके अंडर में थी, वे बात करते हैं कि खुद उन्होंने अजीत डोभाल को वहां भेजा, मानो बहुत एहसान किया दिल्ली पर कि दिल्ली अब तुम जितना जल चुकी हो उतना काफी है। यहां हम उनके पूरे भाषण की बात नहीं करना चाहते, हम कुछ चीजों पर बहुत ठोस ढंग से आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं। पहला मामला कि जिस तरह से गृह मंत्री ने इतनी हिंसा, 50 से अधिक भारतीय नागरिक मारे गए, किस तरह से मारे गए ये भी हमारे सामने है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि Delhi Police ने जिस तरह से काम किया वह काबिले तारीफ है। हम उनसे पूछना चाहते हैं, मिस्टर होम मिनिस्टर, क्या आपने वह वीडियो नहीं देखा जिसमें एक नौजवान, चार नौजवान हैं जो बुरी तरह से घायल हैं, सड़क पर लेटे हुए हैं, जिसमें से एक नौजवान फैजान की मौत हो जाती है। उनको नेशनल एंथम गाने पर इसी महान Delhi Police के लोग मजबूर करते हैं, लाठियां मारते हैं। ये क्या Delhi Police नहीं है जो आपको वीडियो में दिखाई नहीं दे रही? ये किसकी सरपरस्ती में Delhi Police को यह हक मिला कि वो सरेआम चार पांच नौजवानों को बुरी तरह से मारने के बाद हमारे राष्ट्रगान का इतना अपमान करे? यह हक किसने दिया? क्या यह देश के हित में हक है? शायद नहीं। इसी तरह से एक और टेस्टमनी हमारे सामने आई है जो बहुत महत्वपूर्ण है। वह है उस इलाके में रहने वाले जो एक डॉक्टर हैं, डेंटिस्ट हैं, मिराज बिन अकरम की। उन्होंने टेलीग्राफ अखबार को यह कहते हुए बताया कि मुझे पता है कि मैं ये सच बोल रहा हूं और यह सच मेरी जान के लिए बहुत भारी पड़ सकता है, लेकिन मैं ये सच बिना बताए रह नहीं सकता। वह बताते हैं कि किस तरह से वहां पर जो अस्पताल में लोग भर्ती थे, एक अल हिंद अस्पताल है उस इलाके में, मुस्तफ़ाबाद वाला जो पूरा इलाका है, वहां पर तीन लोग भीषण रूप से घायल थे। उन्हें गुरु तेग बहादुर अस्पताल ले जाना था। उसकी कोशिश वो लोग तमाम कर रहे थे, एम्बुलेंस को आने नहीं दिया जा रहा था। और किस तरह से जब वह ऑटो पर ले जा रहे थे और एक व्यक्ति जो बुरी तरह से घायल था उसको अलग से उन्होंने रखा हुआ था, उनके ऑटो को गली के मोड़ पर पुलिस वालों ने रोका और उसके साथ जो दंगाई भीड़ थी उन्होंने और पुलिस वालों ने जो घायल लोग थे, जो तकरीबन बेहोश थे, उन्हें पीटना शुरू किया। और यहाँ वे बेहद अफसोस से बताते हैं कि वह अपनी जान बचाकर भागे और उन्हें पता नहीं कि जो लोग उनके साथ थे, जिन्हें वे ले जा रहे थे, जिस ऑटो में वे थे, उनका क्या हुआ।
लेकिन निश्चित तौर पर आज जिस तरह का खौफ का माहौल बनाया गया है, इसमें इस डॉक्टर का इस तरह से सामने आना और एक टेस्टमनी देना काबिल तारीफ़ है और हमें और आपको उनके साहस को सलाम करना चाहिए। इसी तरह से एक और टेस्टमनी सामने आई है जो बहुत मार्मिक है, जिसे ट्वीट पर शेयर किया गया है, और यह है फरजंद अली की, जिनकी उम्र 60 साल है, और ये बताते हैं कि किस तरह से औलिया मस्जिद के पास सादे कपड़ों में पुलिस आई, उसने इन्हें पकड़ा, लेकर गई, सात घंटे इनसे बातचीत की, तफ्तीश की, मारा पीटा और उसके बाद छोड़ दिया। इनका दर्द सुनिए।
ऐसे नमाज पढ़ के निकले, हम ओटा पर बैठे हुए थे। पुलिस वाले बुलाए तो भाई साहब से पूछा कि हमको बुला रहा है कि मैं जाऊँ। भाई साहब बोले कि जाओ। तो गए, उसके बाद में हमको अरे पकड़ के ले गए, अंदर ले गए। उसके बाद में हमको अरे क्या किया एक पुलिस वाले था, हमको और मारने लगा। इधर एक थप्पड़ मारे, इधर एक थप्पड़ मारे,
यहाँ पे मारा।
मारने लगा।
सवाल यहाँ यह है कि आखिर देश के गृह मंत्री संसद में इस तरह से क्यों बोल रहे हैं, मकसद क्या है? जैसा हमने शुरू में कहा कि जो पीड़ित हैं, जिनके घर उजड़े, जलाए गए, जिन्हें मारा गया, क्या उन्हें ही दोषी बनाने का दौर चल रहा है? जैसा हमने देखा कि बहुत जगहों पर उन लोगों को पकड़ा गया जो अमन की रखवाली कर रहे थे। मिसाल के तौर पर एक मंदिर की हिफाजत करने वाले युवक को, निश्चित तौर पे वह युवक मुस्लिम था, उसे जिस तरह से गिरफ्तार किया और उसको लेकर उस बस्ती में ही आक्रोश हुआ, इससे भी कई तरह के संदेश सामने आना शुरू हुए हैं। अगर आप उन इलाकों में जाइए, वहां पर तमाम जो नौजवान हैं उनके दिमाग में जबरदस्त खौफ है, वे पुलिस के नाम से डर रहे हैं। इस तरह की तमाम खबरें हम तक पहुंच रही हैं जो बता रही हैं कि जैसे ही वे रिपोर्ट दर्ज कराने, एफआईआर दर्ज कराने थाने तक जाते हैं, उन्हें पकड़ लिया जाता है, उन्हें बैठा लिया जाता है, और भी तमाम चीज़ें जिन्हें हम बिना सबूत के आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। लेकिन जो डिटेल्स आ रहे हैं वे डराने वाले हैं। उससे एक बात बहुत साफ है कि Delhi Police की जो भूमिका इस पूरी सांप्रदायिक हिंसा के दौरान रही, उसी तरह की बायस्ड भूमिका में Delhi Police अभी भी खड़ी हुई है, जिससे एक कम्युनिटी में, एक समुदाय में बेहद डर है, खौफ है। इस खौफ को तोड़ने के बजाय गृह मंत्री अमित शाह का जो बयान है संसद में दिया हुआ बयान वह बताता है कि यही क्रम आगे भी चलता रहेगा, क्योंकि दोषियों के खिलाफ वह एक शब्द नहीं बोलते। वे Kapil Mishra के खिलाफ नहीं बोलते, वे अपने सांसद के खिलाफ नहीं बोलते, वे अपने विधायकों के खिलाफ कुछ नहीं बोलते। यहाँ जरूरी है उन लोगों से बातचीत करना जो जमीन पर काम कर रहे हैं। इसमें हमने बातचीत की इंदु प्रकाश सिंह से, जो बुनियादी तौर पर बेघरों के बीच काम करते हैं और इन दिनों दिल्ली में जब से दिल्ली को जलाया गया, झुलसाया गया, जमीन पर काम कर रहे हैं। और हमने उनसे जानने की कोशिश की कि सबसे ज्यादा दिक्कत क्या आ रही है।
पुलिस, Delhi Police इन्वेस्टिगेशन कर रही है, वो जो है मुझे लगता है काफी भयावह है। मतलब वहां पे सीधा टारगेट किया जा रहा है मुस्लिम यूथ को। पूरी दहशत का माहौल बना हुआ है पूरा मुस्तफाबाद में, SHIV VIHAR में, इस पूरे इलाके में। आ, मतलब ये लगता है कहीं सरकार जो है ये बताना चाह रही जैसी कि ये जो जो प्रोग्राम था, क्योंकि दंगे तो नहीं बोलूंगा उसको मैं, ये जैसे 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 कि ये पूरा प्रोग्राम जो है मतलब मुसलमानों ने ही मुसलमान के घर जलाए हैं, हिंदुओं ने नहीं जलाया है। तो ये जो है मुझे लगता है कि बड़ा विचित्र स्थिति है दिल्ली में, जहाँ की Delhi Police कुछ करती नहीं, पहले तो दंगों के टाइम पे जो प्रोग्राम था कुछ करती नहीं है। छत्तीस घंटे खुद Amit Shah बोल रहे हैं कि पुलिस उसके बाद एक्टिव होती है, और जब एक्टिव होती है तो
नहीं नहीं, वो तो कह रहे हैं छत्तीस घंटे, वो तो कह रहे हैं कि छत्तीस घंटे में सब कुछ ठीक कर दिया उन्होंने, उसके बाद तो सब चीजें कंट्रोल में आ गई। उसके बाद तो सब चीजें कंट्रोल में आ गई।
छत्तीस घंटों में अगर चीज कंट्रोल में आती तो मकाने और जो इतने लोगों की मौत होती, ऐसे होगी मौत जो है, मतलब इसमें साफ लोग, लोगों से हम बात, लोगों से हमने बात किया, लोगों ने खुद हम तक आके पहुंच के बताया कि कैसे जो बीजेपी के फॉर्मर एमएलए हैं, बीजेपी के काउंसलर हैं, लोकल गूंज हैं, उन्होंने जाकर के मुसलमान के घरों, मुसलमानों के घरों को टारगेट किया है, जलाया है। एक बात जो भाषा जो वहां से और निकल के आई है कि वो लोग दलितों को भी अपने साथ शामिल करना चाहते थे, you know, लेकिन उन्होंने पूरा मना किया। और आ, मतलब और ये बात स्पष्ट था कि अगर बाई चांस you know, क्योंकि दारू शारू खूब चला दंगे के पहले, सबको बहलाया फुसलाया गया, लेकिन बेस्ट चीज ये था कि इस पूरे इस पूरे प्रोग्राम के अंदर एक भी दलित इन्वॉल्व नहीं थे। ये सारे के सारा भाजपा ही जो है गुंडे थे पूरा जो है, और इन्होंने बेरहमी से मतलब वो गैस सिलेंडर और क्या क्या नहीं जला के फेंका है पूरा, मकानों की बुरी हालत है।
जी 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 जी। एक चीज जो आपसे बिल्कुल स्पेसिफिक मैं जानना चाहती हूँ कि अभी एफआईआर कराने में मुश्किल हो रही है, लोग वापस SHIV VIHAR आना नहीं चाहते हैं या आने लायक स्थिति नहीं है, ऐसा क्यों है?
जी
एफआईआर कराने में जैसे रिपोर्ट्स आ रही थी कि जो लोग जा रहे हैं उन्हें ही गिरफ्तार किया जा रहा है, आप क्या देख रहे हैं?
जी, जो हम लोग जो मीटिंग भी किए थे और जो खबरें आ रही हैं मुझे फील्ड से फील्ड से खबर आ रही है कि जो पुलिस जो है मतलब लोगों को चोट लगा हुआ है वो थानों में इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि पुलिस जो है उनको पकड़ ले रही है, बोला कि अच्छा तुम कहाँ थे उस समय, तुम पत्थर मार पत्थर मारने वालों में थे, तुमने इसको मारा, तुमने उसको मारा, और मतलब पुलिस लोगों को घेरने पर लगी हुई है। तो इस कारण जो है लोग अपने जो चोट है तमाम चीजें उसको बताना भी नहीं चाह रहे हैं और कॉम्पनसेशन लेने के लिए भी नहीं जा रहे हैं, क्योंकि उनको डर यह है कि अगर कॉम्पनसेशन के लिए जाएंगे तो पुलिस उनको जो है एक पार्टी बना लेगी और जो है you know they will be framed in this so called programme जो है।
तो अभी क्या कुछ ऐसे मामले सामने आए हैं, जैसे एक मंदिर वाला मामला हमने देखा, जो मुस्लिम युवक मंदिर को बचा रहा था उसे ही गिरफ्तार कर लिया गया। क्या इस तरह के कुछ और मामले आपके सामने आए हैं जहां पे इस तरह के लोगों को अरेस्ट किया गया है?
देखिए, इसमें बात सीधी सी है कि अब अब कल की खबर है कि एक माँ अपने दो बच्चों के साथ जो है, पंद्रह चौदह साल के बच्चे हैं, वो माँ थोड़ी आगे थी, विद इन फाइव मिनट्स दो बच्चे गायब हो जाते हैं सीन से, और आज सुबह तक शाम शाम हो गया, बच्चों को कोई ठौर ठिकाना नहीं है। तो ये बच्चे कहाँ गायब हो रहे हैं?
ये कहाँ की घटना है?
ये ब्रिजपुरी की घटना है, ब्रिजपुरी घटना है। तो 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 मतलब कि लोग कहाँ पे अरेस्ट करके लिए लोग लोग ले जाया जा रहा है, इसका कोई आइडिया नहीं है, क्यों अरेस्ट कर रही है इसका कोई आइडिया नहीं है। सीधा इन पे सेडिशन केस लगाया जा रहा है so that nobody can go and represent in the court also. मतलब ये जो कहते हैं ना पूरा जो है कि आप एक कोई नया टैक्स बनाना चाह रहे हैं। Kapil Mishra पे कोई केस इन्वॉल्व अभी तक लगा नहीं है और मुसलमानों पे लगातार केस लगाए जा रहे हैं, ईदगाह में लोग आ रहे हैं आ, मतलब अरेस्ट करने के लिए। तो यानी एक पूरा खौफ का माहौल जो है इन्होंने बना रखा है। जो प्रोग्राम था वो तो हुआ ही हुआ, इस वक्त जो है एक नया तरीके का पूरा इस SHIV VIHAR में सब जगहों पे ये सरकार जो है मोदी और AmitShah की सरकार जो है कुछ नया ही रचना चाह रही है।
इन तमाम अफवाहों और खौफ की खबरों के बीच एक अच्छी सुखद खबर उत्तर प्रदेश के सहारनपुर इलाके से आई है। 2014 में वहां सिखों और मुसलमानों के बीच जमीन को लेकर सांप्रदायिक तनाव हुआ था, जिसमें तीन लोगों की जानें गई थीं। अब इतने साल बाद दोनों समुदाय दोबारा साथ आए हैं, गले मिले हैं और मुसलमानों ने वह विवादित जमीन गुरुद्वारे को दान कर दी है और सबने साथ मिलकर उस जमीन की सफाई भी की। दोनों समुदायों की पहल पर अमन और चैन कायम हुआ, भरोसा बना और एक अलग मिसाल बनी। आप देखेंगे चलचित्र अभियान का यह वीडियो, यह स्टोरी जो बहुत ज़रूरी है, जिसे देखा जाना और दिखाया जाना बहुत ज़रूरी है।
मैं मस्जिद की पैरोकारी ज़रूर करता था क्योंकि मैं मुस्लिम हूँ, मस्जिद की मुझे करनी भी चाहिए, मेरा धर्म है। लेकिन जितना लिहाज अदब मैं मस्जिद का करता हूँ, उतना ही मेरे लिए गुरु नानक देव का जो घर है, गुरुद्वारा साहब, वो भी उससे कम नहीं है, वो भी तो खुदा का घर है। कुल मिला के हुआ कि 200 गज ज़मीन मस्जिद को, जिसकी कीमत ठहराई गई सैंतालीस लाख पचास हज़ार रुपये, प्लस उसका बैनामे का खर्च, प्लस जो उस पर टैक्स जिनसे हमने वो लेनी थी वो टैक्स बता दस लाख रुपए, वो भी लगभग कुल मिला के साठ लाख रुपए का। गुरु सिंह सभा के पदाधिकारियों ने कहा अपनी इच्छा से कि भाई ये पसंद आप करो। तो मुस्लिम समाज के जो बुद्धिजीवी, जो साहिब जहन लोग हैं, उन्होंने कहा कि भाई एक बात सुनो यार, कि सिख समाज के लोगों ने बांग्लादेश में जाके खिदमत की, दिल्ली के अंदर अपनी जान दाव पे लगा के हमारे समाज के लोगों की खिदमत की, तो हम शायद उसका कुछ बदला उतार सकें। इसलिए हमने ये फैसला लिया। हमारे साथियों ने मेरी ड्यूटी लगाई, मेरे साथियों ने कि साहब आप जाइए और दिल्ली की सरज़मीन पर जाके इसका ऐलान करिए कि ये चेक भी वापस, ये ज़मीन भी वापस, कार सेवा होगी गुरुद्वारे में, हम लोग अपने सिर पर तसला रख के करेंगे ताकि अमन और मोहब्बत का पैगाम जा सके।
ऐसी अनगिनत मिसालें बने, इसी चाह के साथ हम आपसे लेते हैं विदा। आप सबसे गुजारिश है, अपील है कि लाइक और शेयर करें खोज खबर, सब्सक्राइब करें न्यूज़ क्लिक, ताकि सच को जिंदा रखने की हमारी कोशिश यूं ही चलती रहे। शुक्रिया।